अज सुबा मैंने आप लोगों को यहां इसलिए बुलवाया है कि इस गाउं के उपर एक भयानक विपत्ती आने वाली है एक ऐसी स्थिती आने वाली है जो हमारे गाउं की सभेता को भष्ट कर देगी का हुआ महराज ऐसी कौन सी घटना घटने वाली है लाल बत्ती की एक वि मंदिर में रिभाब रिभाब यह तो बड़ा गजब बात है महराज किसके साथ कौन हो जो भी है वो यह शादी नहीं हो सकती इस शादी पर रोग लगानी होगी बंचायद बुजुर्गों गाउंवालों को मेरा साथ देना होगा अच्छा का है का है उस बेशिया का ब्यहा कर लेने दीजए निए उका ब्या का इंगां की समस्या से कार लैना देना है दूणिया बनाने Mozart को टीन रूप दिये गए एक दिवika मां और दूसरा वंचछ बढ़ाने के 熬तिनी का मां और दिस्रा वासना पूर्टी के लिए विश्शा का हर किसी का अपना अपना स्थान है किसी को कुछ पुछना है कोई सबाल अब मुख्या मैं तुम्हारे प्रशन का जवाब देता हूँ मैं इस मंदिर का धलमादी कारी हूँ पुरे काउं का रखवाला हूँ अगर आज मैंने उस गुप्त पेमी को एक विश्चा से शादी करने की सहमेती दे दी तो कल हर कोई कुमारा या विवायत एक घिनीत नारी को अपना बना कर इस समाज की पवित्रता को तोड़ेगा और इसके सहमती मैं कभी नहीं दूगा कि हमारे परिवारों में एक विश्चा मा या पत्नी का अस्तान ले ले इसका अंत बहुत भयानक होगा यह भगवान महराज के इतेवर का असली बात अब समझ में आया उस गुमनाम आशिक ने महराज का जो इस गाओं पर अधिकार है और जो उसका अहंकार है उसकी नीव हिला दिये और कारण कौन है पसंती जो दोनों को चाहिए किसी भी इस त्री को विश्चा होकर जनम लेना भगवान का श्राप है उनके पिछले जनम के कर्मों का फल है अब तुम लोग ध्यान से सुनों कल रात माता मेने सपने में आई और उन्होंने कहा अगर रंगपूर गाओं की कि किसी भी विश्चा ने शादी की तो इस गाओं पर खोर विपत्ति आई सूखा मामारी भैलेगी इसलिए तुम लोग मेरा साथ दो किसी भी तरह हमारे शिश्चों से मिलकर उस गुप प्रेमी को ढूनो ने तो बहुत बड़ा अनर्थ हो जाएगा बलो तुम लोग मेरा इस पांडा ने तो उने बुरी तरह डरा रखा है सद्यों से इस पांडा जैसे पंडितों ने ए लोगों के दिमाग पे अंधविश्वास का जाल बिचा रखा है और आज उनकी उसी पात का फैदा उटाते हुए वो उने पेवाकूफ बना रहा है और ये लाचार गांवाल वे उसकी हर बात को धकवान का अथेश मारकर स्विखार कर लेते हैं जिस्वा यहां एक सब बोले बिना चुपचाप यहां से निकल जाओ समधिए जाओ बसंती बसंती इतनी रात गये तुम कहा जा रहा है डाख खर डाख बाबुसे मिल ले डाख बाबुसे मिल ले अब तुम्हारा ब्याव अने वाला है तुम्हें मालूम है तुम का कर रही हो हमें नहीं मालूम दिदी हमें नहीं मालूम हम का कर रही है लेकिन हमें एक पार टाक बाबू से मिलकर उनसे ये कहना बहुत सरूरी है कि हम जो ये बिहा कर रहे हैं वो हमार लियना ही दिखली के लिए कर रहे हैं उगा भविश्य के लिए उगा जिंदगी के लिए मगर प्रेम तो हम डाक बाबु से ही करते हैं आज ये सच इप्रेम हमको जता लेने दीजे हम हाथ जोडते हैं आपके सामने हमें जाने दीजे देखो बसंती, तुम हमें मा काती हो ना, आज वही मा तुम्हारे पाओ पढ़ रही है, मचाओ बसंती, अगर भुवन पढ़ना को मालूम पढ़ जाएगा, तो तुम्हारी गर्दन काट देगा, इस लालबती में दासले फैक देगा, तुदी, उस नीच आदमी का नाम हमार स आमने मतलो, अगर आज हम नाहीं कहती थी, तो जिंदकी भर यही सोचते रहेंगे, कि हमने उनसे क्यों नहीं कहा, एक बार बस, एक बार कहले ने तीजे, फिर हम, हम जाएं थी थी, हम जाएं, थी जाओ, सामाहल के जाना, जाओ, मादुका, मादुका, मादुका ना डाक बाबू, रोसनी में मत आईएगा, हमार हिम्मत तुट जाएगी तुम चिठ्ठी बहुत अच्छी पड़त हो डाक बाबू इतनी अच्छी के हम ये भूल गए थे के वो चिठ्ठियां तोहार लिखी ना ही थे शब्द को नो और के थे, लेकिन उके माईने तो हम तो उसे ही समझे थे ना डाक बाबू हम ये बियाब तिद्ली के लिए कर रहे हैं उकी हजादी के लिए लेकिन उससे पहले हमें सच बोलने आए हैं अपने लिए बहुत साहस लेकर आना पड़ा है ताक बाबू इसलिए हम पर खुसा मत होएगा आपने हमार लिए बहुत कुछ किया है ताक बाबू बहुत कुछ अब जब से हमार जीवन में आए हमी लगा जैसे हमारे च्छप फिर से जीवे तो उठी हसने की इचा, कहने सुनने की इचा, जीने की इचा, प्यार की इचा बस इसी में जाने अंजाने हमसे भूल हो गई डाक बाबू एक ऐसी भूल जो हमारे जीवन का सबसे सुन्दर सच है लेकिन वो सच तो से कहे पिना हम अके लिए धूना पाएंगे डाक बाबू, हमें तो से प्रेम है, बहुत प्रेम है एक ऐसा प्रेम, जिसने हमें लाल पत्ती में रहकर भी आजाद कर दिया एसा प्रेम जो हमार मन, तन, आत्मा को खुद में नहा कर पवित्र कर दिया है अरे, इस प्रेम ने तो बेसरम बसंदी को सर्माना सिखा दिया है बहुत शक्ती है इस प्रेम में ठाक बाबू, बहुत शक्ती है देखो, इसने एक वैस्या को, बसंदी को सिर्फ तित्ली की मा बना दिया है आज वोई, तित्ली के सबसे प्यारे दोस्थ से आग क्या मांगने आई है, और ये पूछने आई है डाक बाबू, कि कभी, कही एक पल के लिए ही सही, क्या तो हर दिल में भी, हमार लेको नोच चगा था अरे ना ही कह दो ना डाक बाबू, मगर बसंदी को, इस बोच के साथ प्रिदा मत खरो कुछ तो कहो डाबू और ये पूर्फ नहीं है। अजयोग पुरे दो दिन हो गए, भूवन पंडा के डर से अब लालबती में कौनो आने को तयार नहीं है, ये बडी चिंता की बात है दिदी। यह सन्ना तब काटने को दोड़ता है। बसंती, पागलपन छोड़ो, अपना फैसला बदल लो। अरे तोहार उधार के लिए न कौनों नहीं आनवाला। उपरें पत्र में कौनों सचाई नहीं है। और अगर सचाई हूती, तो भुवन पंडा के एलान के बाद कोई यहाने की हिम्मत करेगा। नहीं ना, बेकार के सपना मत लेओ। अरे अपनी किस्मत में तो बस ये लाल बत्ती है, यहीं जीना, यहीं मरना, यहीं अपनी असलियत है। फालतु की बाते मत सोच, सब कुछ श्रीक चल रहा था, चैन की नीन, दो भगत की रोटी, रोजी, सिर्फ अपने बारे में सोचना बसंती स्वारत है। जरहें लोगन के चेहरे देखो, कैसे लटक गएं। अब पूरी इस लाल बत्ती में मुर्दनी सी चाईवई है। काई अच्छी बात है। पैसला पदल दो। यह आप क्या रही है दीदी। आप, जिनकी हमें देजज़त करें। वो जो हमारी एक ऐसी माह है, जिसने हमें कोक से न सही, दिल से जना है। बहुत दुख हो रहा है दीदी, आपकी इबात सुनकर। बहुत दुख हो रहा है। बहुत दुख हो रहा है। एक काच छुपा है आपसे दीदी। हमार जनम, हमार लाल बत्ती में एक कमरा, तिटली का हमार कोक में आना, कौन सा फैसला हमार था दीदी, कोई भी तो नहीं। और आज आप चाहती हम तिटली की आजादी भी किसमत पे छोड़ दे, कुछ ना करे, जान बूच कर अपनी तिटली को बसंती की जगा दे दे, ये कैसा पहसला है दीदी, ये हमसे ना होगा, ये हमसे ना होगा, आप जो मा होकर हमार लिए ना ही कर सके, वो शायद आपकी थी, लेकिन आज अगर उमजबूरी हम तिटली पर थोब दे, तो उमार कमजोरी होगी, ना दीदी, ये फैसला आप नहां बदलेगा, और आप मा दुरका की बाक्त होकर हमसे कमजोरी की बात करते, ये फैसला हमार लिए ना ही है दीदी, ये फैसला तिटली के लिए है, हम सोच रहे हैं और आप देखना है आप ही की दुर्गा माहम को शक्ति देगे कि हमारा बढ़ाया हुआ कदम फिर पीछे ना हटे कि शुप करो बाराज इसे पता नहीं का कह रहे हैं कोई नहीं इस पर जादू टोना कर दिया है हादा कि बाराज माहम करो आप आप टितली तितली कर रही है अबें साली तेरी तितली पितो तेरी तड़ा गंडि थो तो तेरी ताना था बस बस थो हार गंडी जुबान पे मेरी तितली का नाम मतला मतला तू का समझा थे रहे हमका कोई समझ नहीं हाँ धरम के नाम पे सबको लूटत है बुद्दू बनाता सबको दिन में पूजा रात में कुछ दूजा अरे काली मा की भक्ति करे है तू गंती बजाके शंक बजाके बड़ा बड़ा श्लोग बोलता है रहे तू तू और रात में रात में एक मांखे पेट पर लात मार के उंके दरद में उनकी चीक में अपनी महापुरुष्टा ढूंडे है तू दोगी बजंती न पास ब्सकर बोलने दे मुझे आज अचा जाए तू नोँस अचा बोलले थे मुझे का बोल थे करें मुझे छिनाल रंडी हाँ हूँ लेकिन तू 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 जा जाके बोल अपने मा बेन को कि रात रात भर कैसे इस रंडी के तलवे चाटता है तू हाँ तू हमार शरीर जरूर चीना है हमें मारा है पीटा है नोचा लेकिन पापी आज भी हमार आत्मा सिर्फ हमार है सिर्फ हमार है तू जैसा महा पुरुष छू तक ना सका रे जू तक ना सका चला जा यहां से लेकिन एक बात याद रखना उसे डर ना लगे है मुझे अब बिल्कुल डरना लगे हैं तुझे जो करना है जाके करें लेकिन याद रखना तेरी इस जुबान पर अगर मेरी तितली का नाम फिर से आया तो मैं इका काट लूँगी काट लूँगी इसको तब बाद पूरी दुनिया में तेरी आवाज सुनाई नहीं देगी इस वक्ते यह जीब मेरे हाथ में होगी क्योंकि आज इस रंडी के पिस्तर में भी तेरे लिए जगा नहीं जला जा और सुन ले इलाल बत्ती हमार घर है तुका रोकेगा हमें मंदिर में घुसने से ले इलाल बत्ती में तेरे जैसे नीच आदमी का आना मना है ए दीदी पाटक बंद कर दे रहे जला लए यहांसे तुफ फाला डरा डरा के मारता है मेरी तित्ली का नाम लेता है? तित्ली का नाम लेता है ? बहुत हो गया इस प्रटाँ के माथते चै चकाले चंड़तां दावं जैавाँ इनोल वी जवाल विक्रवी प्रतिक्ष्णlair अम मेरे भगवान तुही बता क्यों धर्ती पे मुझे जनम दिया क्यों सांसों में तुने सरगन दिया क्यों सीने में तुने धर्कन दिया जब सबका लक्ष केवल है अंत तो फिर क्यों तुने जीवन दा दिया मेरे भगवन तुही बता क्यों धर्ती पे तुने चनम दिया जब तेरी लिखावट ही है पत्थर की लकीर तो फिर क्यों करम का ब्रहम दिया तूने हर वस्तू को अपने हाथों रचा इस स्रिष्टी को तुभर क्यों किसी में सुगंध तू किसी में दुरगंद दिया अरे जब सुनी नहीं पाता है तू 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 भर क्यों इन कंटों में तूने स्वर दिया हुआ है में तो ही बता क्यों है क्यों है क्यों चोटे नांग नहीं होने वाला है हमने अनलान को नसे में कैते सुना यूब भूवन पंडा आज रात वो शंती को मा डालेगा और पूरे गाउं को हांग से जला कर राख कर देगा उसे रोकिए उफुवन पंडा बहुत ही हरामी किसम का आदमिया चोटे डाग बाबु उराज जब आप हम दुख्यारों के लिए लड़े थे ना आपने आवाज उठाई थी तभी हमको लगाता कि आप आग भला ही ना सही लेकिन चिंगारी जरूर है जो एक बगावत उका प्रेम सिर्फ चिठ्छन तक सीमित है जाओ अपना सिंगार विंगार उतार दू हम लोगन के जीवन की सचाई बड़ी कटू है जिस माथे पर एक बार कलंक लग जाता है वहां मांग कर टीका शोबह नहीं देता है दो के बाद साला हमार बच्चिक के साथ खिलवाड कर गया शब्दन के जाल में फसाए दिया साले ने गलती उका नहीं दिदी जो हम धर्दी दिखा थे गलती तो उका है जो अपनी वाकात भूल जाता है हम अपनी वाकात भूल गए थे दिदी भूल गए थे के एक लास पर लोग रो सकता है उका अपने घर में कोई जगा नहीं देता समझ गए यह बात यह बात अब हम समझ गए हमसे फिर यह गलती कभी ना हो तू का टुकु टुकु देख नहीं रही सच तच के लाली पूद कर कहों जा रही थी सपने देखने का इतना ही सौग है तो जा दूर्ड़ने कोई दूसरी माँ का ले का ले का ले का ले का ले का ले साथी करेगी साली पालिज्जेट के ले किडम में हाथीया यह चली जा चोड़ रही थी यह चलीज्म है चलील ज़ीं होमाननि जोओलो यह आसे यहां से चलीजा है हां सजादा जाके नंगा करते तुरे जी जी हटना रे हट हटना रे हटना रे हट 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 कि अजय दूट चुकी है और जैसा वह हमेशा कहा करती थी वो वही करेगी जो उसे आता है और अपनी पुरानी जिंदिगी में ढ़लने की कोशिश करने लगती है वही वहिश्या के सिंदिगे बसंती अरे ओ बसंती बसंती अरे का हुआ आ रहे हूं का हुआ देखो तो डागगर से कौन आए बड़े डागगपाबू आप इस वैस्या से का कामान पड़ा आपको हमार नाम की कोई चित्थी आई है का और वो दूसरे डागपाबू उना ही आये काम छोड़ के चले गए का अरे का रहे वो कहीं नहीं गया है हाँ दरसल यहीं बताने में यहां आया उस राज जब चंदन उसमेले से निकला कौन से भगवान ने यह कहां लिखा है कि एक औरत को देवी पतनी एक वैश्चा ही बनकर जीना होगा यह सब तम धोग्यों की बाते हैं अरे तुझ जैसे लोग ही गरीबों को अशिक्षितों को अपने काबू मिरखने के लिए धरम को सादम बनारेते हैं कि अरे धरम तो प्रेम है रए अधिकार है सही जीविन जीने का रास्ता है यह और तेरे लिए धरम जहर है जो लोगों को लाचार बनाती है भारू जो स्रफ और सिर्फ पर्वान नीचाती है साद्व नहीं शैतान है तू नहीं अरे काम पूरुष है तू आप बहारा तुझे दिखाओं कि चाहे अन्या कित्रा भी शक्तिशाली क्यों ना हो पर इंसानियों की एक अंदी से तोकर कैसे उसके सट्टी अड़ा देती है कि एक खरूपिय एक उरिंदे मैं सत्ते हूं सत्ते जो हमेशा से तिल है अतल है जाहे कुछ हो जाए यह पर सत्ते अमरहे है कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दोचसे कर दो दो अारी, कि आएजसे हां! मिस्ट्रा आके खुल बेटा पसंती तुम आगे चोलना अधा हमें चोलना आगे इशा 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 नेरे यंदा पिटा व्स्क बेटा आके खुल पिटा आके खुल पिटा अधे को हमारे हमारे म्याकर समय हो गया बसंती है इनको तयारिक कर ली है हमने पूरी तयारिक कर ली है हमने पूरी तयारिक कर ली है जंदन ही तुम्हारा वो गुम्नामाशित था जो तुम्ही पत्र लिखता था बेटी यहां मैं तुम्हें और अपनी नाथिर को यहां से बहुत दूर ले जाने आया हो चल बेटी यह यह पमाल अपनी आबाड़ पमाल यह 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 आजाये हो वो भी ऐसे यहां भी थोका देती है ना ठाक भाबू अपना प्यार बताए भी दिए दिखाए भी दिए चताए भी दिए और हम हम तो कह भी न सके ठाक भाबू हम तो कह भी न सके जब हम ऐसे हचाई से प्याना करें खुशा हो गएका तथ हम तो मजा कर रहे थे हम तो कबसे तयार है ठाक भाबू कबसे तयार बसंती तो हार है ठाक भाबू हम में तो करें रहे ह। कि अधने तो प्राइका भाब्स कि अधने प्रूए खुशा हम तो कि अधने तो मुशा हम करें डहे हम तो हुआ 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 है ये शाव्यातरा भूवन पंडा की है वही पालकी और उस पालकी पर उसका मृत दे उसी प्रकार रखा गया है जिस प्रकार वो जीवन भर उस पे सवार होता रहा है भूवन पंडा जैसे लोग कभी नहीं बरते उसका करूर चहरा अपनी अनुयाईयां और समाज पर कटाक्श मार रहा है और चेतावनी दे रहा है कि मुझे मृत समझना मूर अखता है अपनी धार में कट्टर पंती नीतियों से समाज पर अपना प्रभुत्व जमाने के लिए और उन नीतियों को न मानने पर युगो युगांतर तक बुराई का यही यंद्ध होगा बसंती और चंदन का बलेदान व्यर्थ नहीं किया रंगपुर गाउं को भूवन पंडा के आतंक से मुक्ती मिल गए और पूरे गाउंवालों ने बसंती को अफ़तार की तरह स्वेकार किया बसंती और तितली को बहतर जिंदीगी देने के प्रयास में चंदन ने अपने प्रांट तक की आहोती देती इस घटना ने पोस मासर नरेंदा के वैश्याँ की प्रती नफरत को बदल कर उन्हें प्रेरित किया कि वो बसंती के वरतमान और तितली के भविश्या को बहतर बनाने की पहल कर सके नरेंदा ने अपना वादा निभाते हुए बसंती और तितली को लालबुती के उस अंधकार में जीवन से दूर ले जाकर आजादी, संपूरनता और समान्य भविश्या प्रदान किया इस नए जीवन से बसंती ने अपने सारे सपने पूरे किये तितली को पूरी शिक्षा मिली और उसकी अच्छे घर में शादी हुई सारे देश में वैश्याओं के उध्धार जैसे समाजिक कार्य करके तितली को समाज में एक महत्वपूर्ण स्थान मिला तो मेरे सदियों पुराने राहगीर अब तो तुम जान ही गए होगे कि भारत के हर गाउं में एक ऐसी जलती चिंगारी है जिसे अगर भड़का दिया जाए तो वो जवाला में परिवर्तित हो जाती है और समाज के शोशन वो दोरेपन को अपने भीतर समा लेती है पर अगर तुम लोगों को शिक्षन के हत्यार से ग्यान का पाठ पड़ा सको तो उस सुलक्ती चिंगारी को आग और फिर उसे राख बनाने की बजाए एक रोशनी जलाने का काम दिया जा सकता है जो अंधेरे को दूर करते